यार नवाज क्या क्यों रखा है नवाज को? हसन अली को भेजो यार इससे तो मतलब मतलब कुछ भी। जीत गए। अस्सलाम वालेकुम and welcome back to Ginger Sports YouTube channel. आप देख रहे हैं ginger sports show. Pakistan team the heart attack team. फिर से pakistan ने एक जीते हुए मैच को हारा हुआ मैच ऑलमोस्ट बना दिया था। हार चुका था pakistan ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट हार चुका था। मतलब कि डिसीजन मेकिंग में मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। Expect Fakhar Zaman and Shaheen Afridi and Faheem in bowling specifically, कुछ खास नजर नहीं आया pakistan की जानिब से। मिडल ऑर्डर एक दफा फिर से बुरी तरह एक्सपोज होकर रह गया pakistan का। मिडल ऑर्डर में जब आप आसिफ अली को रखेंगे तो आपके मिडल ऑर्डर के साथ यही होगा। हैदर अली एक, एक मेरे ख्याल से एक प्रूवन फेलियर बन, बनते जा रहे हैं हैदर अली। आपसे एंड में मगाला को नहीं मारा जा रहा है। मतलब मगाला जिसको पहले आप डेढ़ डेढ़ सौ रन मार रहे हैं पिछले पंद्रह ओवरों में, आखिरी दो ओवरों में आपसे उनको मारा नहीं जा रहा है। नवाज हर बॉल पे बीट हो रहे हैं, फहीम बॉल पे बीट हो रहे हैं मगाला से। बात करेंगे इस मैच के ऊपर तो वीडियो के एंड तक लाजमी देखना है। इवन के रमीज स्पीक्स, रमीज राजा सर ने भी ये कहा, कमेंट्री में दूसरे कमेंटेटर ने उनसे पूछा कि ये, आ, नवाज को क्यों भेजा गया है, इवन दो के जो आपके हसन अली हैं he is much better than Nawaz. तो उन्होंने आपको जवाब क्या दिया? उन्होंने यही जवाब दिया कि जो ह-, हसन है ना यहाँ पर, वो जो नवाज है उन्होंने डोमेस्टिक में रन बनाए, लेकिन आप किसको देखना करंट फॉर्म को, करंट फॉर्म की नवाज की कोई है ही नहीं। फहीम भी उसके अलावा अंडर प्रेशर आ रहे हैं, हसन अली वहाँ तैयार बैठे के आके मैं आके मारूं, तो मतलब कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि पाकिस्तानी टीम में हो क्या रहा है। तो यहाँ अगर आप शुरू से बात करें तो pakistan टीम ने पहले बॉलिंग की, शाहीन आफरीदी ने और, अ, अ, मोहम्मद फहीम अशरफ ने बहुत ज़बरदस्त किस्म की बॉलिंग की। अर्ली और pakistan को विकेट मिली एक, और मिडल में भी pakistan को विकेट्स मिलती रही। फहीम अशरफ ने ऑलमोस्ट थ्री विकेट्स not wrong ली और मतलब कमाल की बॉलिंग की फहीम अशरफ ने। और शाहीन आफरीदी बहुत इकोनॉमिकल रहे और सेम गोल्स विद फहीम, और दोनों ने मतलब कि इकोनॉमिकल भी रहे और विकेट्स भी ली। शाहीन ने फा-, कम ली लेकिन फही-, फहीम ने तो विकेट्स भी ली। तो यहाँ पर अगर आप बात करें जो लोग क्रिटिसिज्म करते थे शाहीन शाह अफरीदी की बॉलिंग के ऊपर, उनको यहाँ पर जवाब मिल गया है कि ही इज जस्ट रस्टी। अगर आप उनको और टाइम देंगे, ऐसे खिलाते रहेंगे तो उनका ग्राफ नीचे जाएगा। But expect that he is a class bowler and he can do wonders for Pakistan. अभी उनका फॉर्म भी आप कह सकते हैं, आप उन पर बर्डन भी कह सकते हैं, लेकिन उनका मसले हैं। लेकिन मुझे आप एक बात बताएं यार, आसिफ अली जो कि एक प्रूवन फेलियर है, उनको आप खिला रहे हैं, इससे मतलब दानिश अजीज को खिलाए और फिर आसिफ अली का मुंह ऐसे मैच ऐसे देख रहे हैं वो ड्रेसिंग रूम में बैठे। This, this, this is not justified at all. आप शुक्र करें हसन अली जैसे बैट्समैन का, उनको भी मंगाला बाउंसेस करवा रहे थे, लेकिन मार ही लिया फिर रेड में थोड़ा बहुत पाकिस्तानियों ने। बट फखर जमान की बैटिंग की मैं बात करूंगा, इस मुश्किल पिच पे जैसे फखर ने बैटिंग की है ना, इसको कहते हैं प्लेयर जिसको आप तब से निकालने की कोशिश कर रहे थे इंक्लूडिंग मी मैं भी क्रिटिसाइज करता था बट फ़खर जैसा बैट्समैन आपको जब ऐसी सिचुएशन में रन्स बना के देता है ना, आपका दिल खुश हो जाता है, आप चाहते हैं कि ये टीम में रहे और वही फ़खर ज़मान ने किया। That's why team management invested on Fakhar Zaman. That's the main reason the team management invested on Fakhar Zaman. ये वो वजह थी कि Fakhar is the batsman you can rely on on any pitch. अगर उनका दिन है तो वो उस दिन चलेंगे, जो मर्जी हो जाए वो उस दिन चलेंगे। और फ़खर ज़मान ये करने के लायक है और वो कर सकते हैं। और आज हमने देखा फ़खर ने ये किया, सिक्सटी और रन की इनिंग्स खेली, किसी बॉलर को नहीं छोड़ा। जिस टाइम पे वो आउट हुए उस टाइम पे हफीज़ को अपना एक्सपीरियंस इस्तेमाल करना चाहिए था, उनको एक अच्छी रीजनेबल इनिंग्स खेलनी चाहिए थी, बट हफीज़ उसमें टोटली नाकाम हुए। अगर मैं आपको यहाँ पर फ़खर की बात करूँ तो रमीज़ सर ने भी कमेंट्री में ये नहीं कहा कि Fakhar is the new Babar Azam, ऐसा उन्होंने कुछ नहीं कहा। उन्होंने कमेंट्री में ये कहा था कि फ़खर ज़मान अब बाबर आजम की तरह थोड़ी सी कंसिस्टेंसी दिखा रहे हैं, अपनी इम्प्रोवाइजेशन को अच्छा कर रहे हैं और अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, ये उन्होंने कहा। कमेंट्री के अंदर भी रमीज़ स्पीक्स रमीज़ राजा ने ये कहा, फ़खर ज़मान की यहाँ पर तारीफ की उन्होंने। उसके अलावा अगर आप बात करें एंड में तो मुझे समझ नहीं आ रहा टीम सिलेक्शन का क्या, आसिफ अली पे भी बात हो गई है, मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा है। हफीज़ को यहाँ पर चाहिए था कि अपना एक्सपीरियंस इस्तेमाल करें, सिक्स रन पर ओवर आपको रन चाहिए, आप उस वक्त भी पता नहीं आराम आराम से लेके जा सकते थे। आपके साथ हैदर अली खड़े हुए थे, हैदर अली भी अपना टेम्परामेंट लूज करते हैं, हैदर अली को भी चाहिए कुछ सीखे कुछ करे। हैदर अली मतलब कि उनको कंसिस्टेंटली चांस मिल रहा है, अब तो उनको भी कोई ऑलमोस्ट दस चांसेस मिल चुके हैं टी ट्वेंटीज में भी, कंसिस्टेंटली फेल हो रहे हैं वो, कोई एक फिफ्टी भी नहीं आ रही उनकी बैट से। This is the point to look on. अगली वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। इंडियन मीडिया से भी कोई स्टेटमेंट नहीं आई है। अब आपसे मिलूंगा मैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। अपना आप सबने रखना है बहुत सारा ख्याल। अब आपसे मिलूंगा, बाय बाय। और मैंने एक वीडियो अपलोड किया pakistan के यूट्यूबर्स के साथ और एनालिस्ट के साथ, वो आपने क्विज लाजमी देखना है, पहली एपिसोड है उस क्विज की, आप जाके चैनल पर वो क्विज देखें। बाय।